सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज का जो मुद्दा है वो देश की सबसे पुरानी पार्टी के साथ में, क्योंकि मुद्दा इसलिए आवश्यक है कि देश की सबसे पुरानी पार्टी अपनी खोई हुई जमीन को वापस पाने के लिए यहाँ पर संघर्ष करते हुए और एक पुरानी जो प्रथा रही है, परंपरा रही है देश में कि जब भी कोई पार्टी दिक्कत में रहती है या जनाधार जैसे लगता है कम हो रहा है तो वो पार्टी पदयात्रा या रथ यात्राएं निकालती है। हालांकि पार्टी द्वारा जो रथ यात्राओं की जो शुरुआत है वो बहुत पुरानी है, पर यहाँ पर जो पदयात्रा है उनकी व्यवस्था अलग है। हालांकि अभी हमने देखा कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव हुए थे और यहाँ पर सामाजिक परिवर्तन यात्रा निकाली शिवपाल सिंह यादव ने, अखिलेश यादव की अलग समाजवादी रथ यात्रा थी, वो भी जिलों जिलों में जा रही थी। आम आदमी पार्टी तिरंगा यात्रा निकाल रही थी, तो अन्य पार्टियों की अपनी एक रूपरेखा थी। पर इन पार्टी इन यात्राओं से तर यहाँ हम बात कर रहे हैं महत्वपूर्ण यात्राओं की, जिन यात्राओं का दायरा केवल एक प्रदेश नहीं है, जिन यात्राओं का दायरा पूरा देश है। और इसी यात्राओं की सूची में अगर हम चर्चा करेंगे तो चर्चा करेंगे कांग्रेस की आज से शुरू ही भारत जोड़ो यात्रा से, सात सितंबर 2022। पर अगर हम इतिहास पर नजर डालें तो भारत में यात्राओं की शुरुआत कब हुई, कब राजनीतिक उद्देश्य के लिए, कब एक विशेष उद्देश्य के लिए यात्राएं की गई। तो आपको बता दूं कि 1930 में यहाँ पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा सबसे बड़ी यात्रा निकाली गई, जो कही जाती है दांडी मार्च यात्रा, यानी भारत में पहली राजनीतिक यात्रा विशेष उद्देश्य के लिए। 1930 राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की दांडी यात्रा, नमक कानून को लेकर साबरमती से दांडी तक यात्रा निकाली गई थी और 26 दिन की यह यात्रा थी और 385 किलोमीटर की इस यात्रा में दूरी तय की थी। उद्देश्य केवल तीन, नमक का जो एक्ट था उसमें उसको खत्म किया जाए। दूसरा, नमक कानून के दायरे में जिन व्यापारियों का, जिन लोगों का जो अपने घर में नमक बनाते थे उनका शोषण हो रहा था, उनके पास मुकदमे थे, उन मुकदमों को खत्म करना। और तीसरी सबसे बड़ी बात, भविष्य में नमक सत्याग्रह, समय नमक कानून जैसे किसी भी एक्ट को ना बनाना। 1930 की बात, जब भारत अंग्रेजों के अधीन था। उसके बाद यात्राओं का सिलसिला भी लगातार चलता रहा। हालांकि उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन भी चलाया गया, पर यहाँ पर पदयात्रा की हम बात कर रहे हैं या रथ यात्रा की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो शुरुआत मैंने आपको बताई कि दांडी मार्च साबरमती से दांडी तक तीन सौ पचासी किलोमीटर की यात्रा, 26 दिन की यात्रा और तीन महत्वपूर्ण उद्देश्य, और पूरे तीनों उद्देश्य को यहाँ पर महात्मा गांधी द्वारा पूरा किया गया। उसके बाद अब हम चर्चा करते हैं दूसरी पदयात्रा की। 1980 तेलुगु देशम पार्टी यानी टीडीपी के टी रामाराव, जो कि अपनी खोई ज़मीन को तलाश रहे थे, उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी बनाई। उसके बाद तेलुगु देशम पार्टी के बाद चैतन्य चैतन्य रथम यात्रा की उन्होंने शुरुआत की। और सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने आंध्र प्रदेश का इस रथ यात्रा के माध्यम से चार बार चक्कर लगा लिया। चार बार उन्होंने आंध्र प्रदेश को चक्कर लगाया। पचहत्तर हज़ार किलोमीटर की यात्रा थी। और इस यात्रा के महज नौ महीने बाद टीडीपी पार्टी यानी तेलुगु देशम पार्टी सत्ता में आई और टी रामाराव उसके मुख्यमंत्री बने। और सबसे बड़ी बात कि तेलुगु देशम पार्टी की यात्रा, जो चैतन्य रथम यात्रा है, ये यात्रा Guinness book world of record में भी सम्मिलित हुई। उसके बाद तीसरी बड़ी यात्रा, तीसरी बड़ी यात्रा भी बहुत महत्वपूर्ण है कि इसकी चर्चा करना बहुत आवश्यक है कि तीसरी बड़ी यात्रा थी भाजपा के लाल कृष्ण आडवाणी द्वारा, जिसमें यात्रा निकाली गई थी साबरमती से लेकर अयोध्या तक। इस रथ यात्रा के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनी और राम मंदिर निर्माण को लेकर यात्रा निकाली गई थी। उसके बाद बड़ा संघर्ष हुआ, उत्तर प्रदेश में सपा सरकार थी, कार सेवकों पर गोली भी चलाई गई और तमाम तरह के यहाँ पर घटनाक्रम रहे। पर यात्रा के बाद बीजेपी जो कि पचासी सांसदों के साथ थी, वो बीजेपी यहाँ पर 120 सांसद की बढ़त ले पाई और कांग्रेस के बाद देश की सबसे बड़ी पार्टी बन गई। उसके बाद यात्रा की बात करें तो उसकी यात्रा भी अलग है, क्योंकि ये यात्रा का जो संकल्प है ना, ये संकल्प स्पष्ट करता है कि आने वाले समय में आपको किस प्रकार प्रदर्शन करना है। क्योंकि यहाँ पर जो यात्राओं का दौर है वो दौर चलता रहता है, अपन यात्राओं के माध्यम से अपनी खोई जमीन को पाना, जनता के बीच पहुंचना और साथ ही साथ उस रास्ते को पाना, उस मंजिल को पाना जिसके लिए हमने इस यात्रा की शुरुआत की है, बहुत अहम है। क्योंकि चाहे भारत जोड़ो यात्रा हो, चाहे चैतन्य रथम यात्रा हो, चाहे रथ यात्रा हो, चाहे प्रजा संकल्प यात्रा हो, यहाँ पर यात्राओं का दौर चलता रहता है और यात्राओं के माध्यम से अपनी राजनीतिक जमीन को तलाशने की बात और साथ ही साथ क्योंकि यात्रा से जो जनाधार बनता है वो जनाधार बिल्कुल अलग है। उस यात्रा से जहाँ गांधी जी ने अपने तीन महत्वपूर्ण उद्देश्यों को पा लिया था, नमक कानून खत्म करा दिया था, मुकदमे वापस करा दिए थे, और इस यात्रा की गूंज आज भी ब्रिटिश काल के उन लोगों में है जिन्होंने समझा है कि जब ब्रिटिश के अधीन भारत था, ब्रिटिश शासन के अधीन, तब इस पार्टी की अपनी एक गूंज थी और एक जो दांडी यात्रा थी उसको हर आदमी जानता है कि दांडी यानी किसी को इतिहास भी अगर ना पता हो तो अगर दांडी यात्रा की बात करेंगे तो उनको पता होगा कि हाँ, दांडी यात्रा महात्मा गांधी ने निकाली थी और साबरमती दांडी ने निकाली थी, पर उसका इतिहास किसको नहीं पता कि तीन सौ पचासी किलोमीटर की यात्रा थी और 26 दिनों में पूरी हुई थी और तीन महत्वपूर्ण उद्देश्य पूरे किए गए। उसके बाद यात्रा हमने आपको बताया चतुर्थ रथम यात्रा। उसके बाद अगर 2004 की बात करें तो रथम यात्रा के बाद 1990 के बाद कांग्रेस को आंध्र प्रदेश में जब रेड्डी सरकार थी, कांग्रेस परेशान थी, तो वाई एस आर कांग्रेस कि जगमोहन रेड्डी ने शुरुआत की प्रजा संकल्प यात्रा से और यहाँ पर अपनी सरकार बनाई, यानी कि जगमोहन रेड्डी की वाई एस आर कांग्रेस सरकार। महत्वपूर्ण विषय। साथ ही साथ सबसे अहम बात यहाँ पर यह है कि उसी पटकथा पर चलते हुए 2017 में प्रजा संकल्प यात्रा उन्होंने शुरुआत की और उस यात्रा के माध्यम से यहाँ पर जो सियासी समीकरण उसको मैनेज किया गया, उसको व्यवस्थित किया गया और सरकार बनाई गई। और उसके बाद अब यहाँ पर कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा महत्वपूर्ण विषय कि जिस तरह से कांग्रेस का पिछले समय में प्रदर्शन रहा है, अगर हम पिछले मार्च की बात करें, पांच राज्यों विधानसभा चुनाव रहे जहां पर कांग्रेस की हालत बहुत खराब रही और उस खराब हालत के चलते यहाँ पर इस तरह की यात्राओं की बहुत जरूरत थी। पर यहाँ पर अभी प्रश्न ये भी है कि जहां पर एक तरफ कांग्रेस पदयात्रा निकाल रही है तो दूसरी तरफ वहां पर अभी तक कांग्रेस का कोई भी राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं चुना गया। कहा जा रहा नवंबर चुना जाएगा, बहुत लेट, क्योंकि उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की सरगर्मियां शुरू हो चुकी है। तो भाई उत्तर प्रदेश की बात करें जिसके रास्ते केंद्र की सत्ता की चाबी जा, कोई रास्ता जाता है, उसी उत्तर प्रदेश में अब तक कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष नहीं बना है, क्योंकि मार्च में कांग्रेस की हार के बाद जो उस समय के प्रदेश अध्यक्ष थे अजय कुमार लल्लू ने इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद से सोचा जा रहा था कि जल्द ही कोई प्रदेश अध्यक्ष बनेगा। उसके बाद चर्चाएं रही, बड़े बड़े नाम सामने आए, पर उसके बाद अभी तक कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष उत्तर प्रदेश का निश्चित उसका निर्णय नहीं हो पाया और चुनाव की सरगर्मियां शुरू हो चुकी है और माना जा रहा है कि नवंबर दिसंबर में इस तरह का चुनाव, नगर निकाय चुनाव हो जाएगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि 24 से पहले का सेमीफाइनल है। और साथ ही साथ यहाँ पर महत्वपूर्ण ये भी है कि अगर हम संकल्प यात्रा की बात करें, रथ यात्रा की बात करें या पदयात्रा की बात करें, हमारा उद्देश्य क्या? हमारा उद्देश्य है लोगों को जोड़ना। पर समय अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस जो विपक्ष का कटाक्ष कांग्रेस के ऊपर है वो यह है कि कांग्रेस अभी फिलहाल कांग्रेस को जोड़ने का प्रयास करे, भारत तो टूटा नहीं है, भारत को जोड़ने का प्रयास क्यों किया जा रहा है? पहले कांग्रेस को कांग्रेस को जोड़ने का प्रयास करना चाहिए। यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा नहीं बल्कि कांग्रेस जोड़ो यात्रा होना चाहिए। खैर विपक्ष का काम है आरोप प्रत्यारोप और कटाक्ष करना, पर यहाँ पर जो शुरुआत आज सात सितंबर 2022 को राहुल गांधी ने की है अहम है, क्योंकि कन्याकुमारी से लेकर जम्मू कश्मीर तक यात्रा निकाली जाएगी। 12 राज्य दो केंद्र शासित प्रदेशों से यात्रा निकलेगी, सैंतीस सौ पचास किलोमीटर की यात्रा रहेगी, 60 कंटेनर यात्रा में चलेंगे और लगातार राहुल गांधी इस यात्रा में रहेंगे। उनके साथ 28 महिलाएं भी इस यात्रा में शामिल होंगी। इसके साथ तमाम बड़े नाम कांग्रेस के और अन्य पार्टियों के शामिल होंगे, जिसमें आपको बताया कि प्रसिद्ध वकील और बड़े नेता प्रशांत भूषण भी शामिल होंगे और स्वराज आंदोलन के संस्थापक यानी योगेंद्र यादव, जो कभी आम आदमी पार्टी के संयोजक हुआ करते थे, वो भी इस यात्रा में शामिल होंगे। तो बड़े-बड़े नाम इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं और ये यात्रा कितनी बड़ी होगी, कितनी इससे कांग्रेस को जमीन हासिल होगी, ये वक्त बताएगा। पर इस तरह की धरातल पर यात्राएं होना जरूरी है, क्योंकि पुरानी पटकथा पर चलते हुए यहाँ पर अगर दांडी यात्रा की बात करें, चाहे रथम यात्रा की बात करें, चाहे आडवाणी की रथ यात्रा की बात करें, चाहे प्रजा संकल्प यात्रा करें बात करें, और चाहे इस हम भारत जोड़ो यात्रा की बात करें, इन यात्राओं को हमारा कि विधानसभा चुनाव वाली यात्राओं से सम्मिलित नहीं करेंगे, उनसे नहीं जोड़ेंगे, क्योंकि वो चुनाव को विशेष को देखते हुए यहाँ पर यात्राएं की थी, क्योंकि समाजवादी पार्टी की यात्रा रथ यात्रा थी तो यहाँ पर सामाजिक परिवर्तन रथ यात्रा थी शिवपाल सिंह यादव की प्रसपा की, तो वहीं आम आदमी पार्टी यहाँ पर तिरंगा यात्रा निकाल रही थी। यहाँ जो उद्देश्य था वो उद्देश्य केवल ये है कि कांग्रेस की खोई हुई जमीन को कैसे पाया जाए, और उस खोई जमीन को पाने के लिए यहाँ पर कांग्रेस के ये मान लीजिए प्रमुख ही मानेंगे हम, हालांकि अभी कोई चयन नहीं हुआ है, राहुल गांधी द्वारा यहाँ पर यात्रा की शुरुआत आज की गई और इस यात्रा के माध्यम से एक व्यवस्था तो स्पष्ट हो गई है कि आने वाले समय में कांग्रेस अब धरातल पर उतरती नजर आएगी। क्योंकि उत्तर प्रदेश की बात करें या पूरे देश की बात करें, एक प्रकार से महंगाई के खिलाफ जो माहौल बना, पर महंगा जो माहौल बना, पर वो माहौल धरातल पर नहीं उतरता नजर नहीं आया, पर उनने सुनने में आ रहा है कि अब कांग्रेस धरातल पर लड़ने के लिए तैयार हो चुकी है। अगर इस यात्रा के मूल उद्देश्य बताएं तो तीन उद्देश्य इस यात्रा के रखे गए हैं कांग्रेस के मुताबिक। जो पहला उद्देश्य वो है कि जो असमानता का भाव उनको, उनके मुताबिक असमानता का भाव देश भर में चल रहा है, जो बीच का एक दूरी बना रखी है, जो गरीब अमीरी की जो रेखा है, उस असमानता के भाव को ख़त्म करना, ये पहला उद्देश्य है। दूसरा उद्देश्य उनका यह है कि धर्म, वर्ग, जाति में जिस तरह से देश को बांट दिया गया है, उस भेदभाव के खिलाफ ये यात्रा रहेगी। और तीसरी, सत्ता के दुरुपयोग और सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग, यानी अपने हिसाब से उपयोग कराने की जो पटकथा चल रही है, ये कांग्रेस के आरोप है, इनको भी लेकर ये यात्रा, ये तीन प्रमुख उद्देश्य को लेकर ये यात्रा की जा रही है। यात्रा अहम है और चलती रहेगी। साठ कंटेनर रखे गए हैं जिससे लोग सवार रहेंगे और कहा जा रहा है कि इस कंटेनरों में नाश्ता भी स्वयं कार्यकर्ता बनाएंगे, बाहर से नाश्ता नहीं आएगा। और जो भी इस यात्रा में शामिल होंगे वो कोई भी नेता हो, बड़ा नेता हो, कार्यकर्ता हो, वो होटल में नहीं रुकेगा। आपको इस यात्रा में उन कंटेनरों में रहना है, उसी में रहना है, उसी में अपने जो भी दैनिक क्रियाकलाप है उनको करना है और यात्रा में शामिल होते रहना है। क्योंकि यहाँ पर चरणवाई यात्रा होगी, सुबह सात बजे शुरू होगी तो फिर उसके बाद शाम को सुबह सात बजे शुरू होकर रात दोपहर में साढ़े दस तक रहेगी, सुबह साढ़े दस तक। उसके बाद दोपहर में यात्रा चलेगी, उसके बाद फिर शाम तक रहेगी, उसके बाद शाम को फिर शुरू होगी, दो तीन घंटे का अंतराल के बाद फिर साढ़े तीन बजे चार बजे शुरू होगी और यात्रा लगातार चलेगी सात आठ बजे तक। तो यहाँ पर जनता का जोड़ने का प्रयास और भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से अपने आप को यहाँ पर व्यवस्थित करते हुए एक खोई हुई जमीन पाने की शुरुआत कांग्रेस द्वारा की जा रही है। पर यहाँ से जिस तरह हम देख रहे हैं कि नीतीश कुमार द्वारा मुलाकातों का सिलसिला जारी है, राहुल गांधी से मिलते हैं, ओम प्रकाश चौटाला से मिलते हैं, अरविंद केजरीवाल से मिलते हैं, सीताराम येचुरी से मिलते हैं और साथ ही साथ अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव से मिलते हैं, लालू प्रसाद यादव से मिलते हैं। तो एक बात स्पष्ट होती है कि महागठबंधन अपनी व्यवस्था में लगा हुआ है, पर आने वाले समय में क्या कांग्रेस इस महागठबंधन के साथ जाएगी या कांग्रेस एक महागठबंधन का सिरमौर होगी या कांग्रेस इन यात्रा के माध्यम से अपनी वो जमीन पालेगी जिसके माध्यम से कांग्रेस आने वाले समय में बीजेपी को अकेले ही टक्कर देती नजर आएगी। ये अपने आप में अच्छा प्रश्न है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपको किसी चमत्कार की उम्मीद, चमत्कार के लिए संघर्ष करना होगा और संघर्ष ट्वीट के माध्यम से नहीं, संघर्ष यात्रा के माध्यम से नहीं, संघर्ष जनता के मुद्दे के लिए और धरातल पर करना होगा। और अगर आप चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को आप कड़ी टक्कर दे तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी और एक व्यवस्था ऐसी लागू करनी होगी, एक सिस्टम ऐसा लागू करना पड़ेगा कि आपको अपने संगठन में उसी प्रकार से मेहनत करनी पड़ेगी जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी मेहनत करती है, जो कि आज के समय में विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है सदस्यों के मामले में, व्यवस्था के मामले में। क्योंकि भारत का जो लोकतंत्र है वो विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और लोकतंत्र के मुताबिक यहाँ पर जब हम बेहतर काम करते नजर आते हैं तो जनता हमको चुनती है। और यहाँ पर यात्राओं से अन्य किसी ट्वीट राजनीति से कुछ नहीं होने वाला है। अगर यात्राओं से हम जनाधार पा रहे हैं, अगर यात्रा में जन, जनता हमको समर्थन दे रही है, तो हमारा ये नैतिक दायित्व है कि जनता के मुद्दों के लिए भी हमको यात्रा के बाद संघर्ष करना होगा और संघर्ष ऐसा करना होगा कि जनता भी हमको समझ पाए कि हाँ, हम यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं। जनता भी समझ पाए कि कांग्रेस पार्टी एक मुख्य विपक्षी पार्टी की तरह यहाँ पर सरकार से लड़ रही है जनता के लिए। अगर कांग्रेस इस तरह की क्रियाकलाप करेगी, अगर आने वाले समय में उसको लगता है कि बीजेपी गलत कर रही है तो उसके खिलाफ कोई प्रदर्शन करती नजर आएगी। अगर कांग्रेस आने वाले समय में इस तरह यात्रा से जनाधार जुटा पाएगी, अगर कांग्रेस अपने आप को व्यवस्थित कर पाएगी, कांग्रेस समय अंतराल के अंदर अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश का कांग्रेस अध्यक्ष निर्णय कर पाएगी, उसका निश्चित कर पाएगी, तो निश्चित रूप से यहाँ पर पटकथा बदल सकती है। पर पटकथा बदलने के लिए यहाँ पर करना होगा विस्तार, यहाँ पर करने होगी समीक्षा और यहाँ करने पड़ेंगे आपको संकल्प, क्योंकि यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा से जरूरी पहले है कांग्रेस जोड़ो यात्रा। जब आप कांग्रेस को जोड़े सकेंगे, कांग्रेस की उस कार्यकर्ताओं के अंदर वो उत्साह जगाएंगे जो अब तक शिथिल पड़ा हुआ है, और जब समझेंगे कि हाँ कांग्रेस में ही देश की भलाई है, उस इस विचारधारा को आप आम जनता तक ला पाएंगे, तभी आपका इस यात्रा, जो यात्रा है इसका ध्येय सफल होगा और तभी आप 2024 के चुनाव में बीजेपी को कड़ी चुनौती दे सकते हैं। अन्यथा ऐसी यात्राएं हमारे देश में इतिहास बनती आई हैं और इतिहास बन जाएंगी। पर यह भी इतिहास गवाह है कि जब जब कोई यात्रा निकली तो उससे एक संकल्प हुआ है और संकल्प से परिवर्तन हुआ है, पर परिवर्तन, परिवर्तन के एक जो मायना है वो दूसरा होना चाहिए। वो यात्रा किस उद्देश्य के साथ निकली और उस यात्रा, उस यात्रा में कितना आपने मेहनत की, कितना आपने उसमें अपना निष्ठा दिखाई, और जब निष्ठा दिखाई जाती है, जब परिश्रम किया जाता है तो उसका परिणाम केवल और केवल एक आता है कि आप अपने निश्चय में, अपने उद्देश्य में सफल हो जाते हैं। पर सफलता के लिए केवल यात्रा करना जरूरी नहीं, सफलता के लिए आपको निष्ठा, संकल्प और प्रेरणा शक्ति के साथ आगे बढ़ना है कि जब तक आप जनता को अपनी विचारधारा, अपनी व्यवस्था और अपना अच्छाई का एक प्रमाण नहीं देंगे, अपनी व्यवस्था का प्रमाण नहीं देंगे और ये बताएंगे नहीं कि हाँ अगर जनता आपको वोट देगी तो आप जनता के लिए काम करते नजर आएंगे, तो निश्चित रूप से जनता आने वाले समय में कुछ उम्मीद आपको लगा सकते और आपको समर्थन दे सकते। पर उसके लिए अभी भी आपको उतरना पड़ेगा धरातल पर। चुनाव बड़े नज़दीक हैं और इस नज़दीकी चुनाव के चलते आपको यहाँ पर संघर्ष करना होगा और संघर्ष अगर बड़ा होगा तो परिणाम बड़े होंगे और परिणाम अगर बड़े होंगे तो निश्चित रूप से परिणाम बेहतर भी हो सकते हैं। पर उसके लिए करना होगा संघर्ष और जिताना, जीतना होगा जनता का विश्वास, क्योंकि यात्राएं यात्राएं हैं, पदयात्राएं पदयात्रा हैं और पदयात्राओं से अगर वास्तव में कांग्रेस को लाभ लेना है तो यहाँ पर जोड़ना होगा संकल्प और जगाना होगा अपने कार्यकर्ताओं में जोश, तभी हो पाएगी कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का सही संकल्प। तो आज की चर्चा में इतना ही, नमस्कार। ठीक है सर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच।